Good morning dear students, कैसे हैं बेटा आप सब लोग। चलिए भाई शुरुआत करते हैं एक नए टॉपिक की। बेसिकली mineral nutrition पढ़ रहे हैं बेटा अपन, और mineral nutrition चैप्टर बड़ा इंटरेस्टिंग चल रहा था। कुछ रोल की बात करी थी मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की, बोरोन, जिंक जो है क्लोरीन, निकल, कोबाल्ट, न जाने क्या क्या। पर अब शुरुआत करेंगे एक नए टॉपिक की जिसका नाम है बेटा डेफिशिएंसी सिम्टम्स की। भैया डेफिशिएंसी भी होगी किसी न्यूट्रिशन की जब वो प्रोवाइड कर रहे हैं अपन उसको, तो कहीं ना कहीं जब उसकी अधिकता हो सकती है तो उसकी क्या बेटा कमी भी तो हो सकती है, और कमी होगी तो क्या डेफिशिएंसी सिम्टम्स आने वाले हैं वो सब अपन देखने वाले हैं। टेंशन की कोई बात नहीं है, बस अलर्ट होकर सुनना है मेरी बात को, सारी चीजें क्लियर हो जानी है। चलिए शुरुआत करते हैं टॉपिक की, deficiency symptom and toxicity of minerals की। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि डेफिशिएंसी का मतलब क्या होता है, डेफिशिएंसी सिम्टम्स का एसेंशियल एलिमेंट्स का मतलब क्या होता है कि जब भी किसी सप्लाई, जो एसेंशियल एलिमेंट की सप्लाई है वो किसी क्रिटिकल क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से अगर कम होती है बेटा, तो उसको अपन क्या कहते हैं बेटा, उस टाइम पे जो सिम्टम्स आते हैं उस प्लांट के अंदर उसको डेफिशिएंसी सिम्टम्स कहते हैं अपन, जिसकी वजह से उसकी ग्रोथ रिटार्ड हो जाती है। The concentration of essential element below which the plant growth is retarded are known as is known as critical concentration. तो किसी भी कॉन्सेंट्रेशन, एक पर्टिकुलर कॉन्सेंट्रेशन के नीचे भाई साहब ऐसा है कि आप अगर किसी का बच्चा जो है, जैसे मम्मी अपन को समझाती है बेटा होमवर्क नहीं करते, तो कोई दो चप्पल से मान जाता है, कोई तीन चार थप्पड़ पड़ेंगे जब मानेगा। तो बेसिकली ऐसा है कि कोई दो चप्पल से जो मान गया उसकी तो क्या है क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन दो है, अगर उस दो चप्पल के नीचे अगर आपने मारी तो नहीं पड़ने वाला, तो दो चप्पल तो आपको मारनी ही पड़ेगी। तीन चाटों से अगर कोई मानता है तो बेटा तीन चाटे और दो चप्पल साथ में मारनी पड़ेगी, तब जाके उसके बाद वो पड़ेगा। तो क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन क्या हो गई उस बच्चे के पढ़ने की कि भैया तीन चाटे तो मारने पड़ेंगे और दो चप्पल मारनी पड़ेगी, तब जाके वो पढ़ने बैठेगा। तो बेसिकली यही क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन है किसी भी एलिमेंट की प्लांट के अंदर, कि अगर उस एलिमेंट की इस क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से नीचे अगर आपने कॉन्सेंट्रेशन दी तो भैया डेफिशिएंसी हो जाएगी उस सिम्टम, उस एलिमेंट की प्लांट के अंदर, और वो डेफिशिएंसी सिम्टम शो कर देगा, और इसके अलावा ग्रोथ भी उसकी रिटार्ड हो जाएगी। पर जैसे आप क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन दोगे तो वो ग्रोथ आसानी से करने लगेगा, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। The element is said to be deficient when present below the critical concentration. अगर अपन बात करें आगे तो यहाँ पे ग्राफ आपको गिवन है, प्लांट की यील्ड गिवन है एक वाई एक्सिस पे और न्यूट्रिएंट कॉन्सेंट्रेशन टिश्यू गिवन है एक्स एक्सिस पे। अगर अपन ने न्यूट्रिएंट की कंसंट्रेशन बढ़ा देंगे, पहले तो डेफिशिएंट था, पहले तो प्लांट की यील्ड कमी आएगी क्योंकि वो डेफिशिएंट था, फिर एक क्रिटिकल रेंज है, क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन, अगर इसको नाम देना चाहूँ यहाँ पे, अगर मैं नाम देना चाहूँ इसको क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पे बेटा, तो बिल्कुल दे सकता हूँ। This is critical concentration.
यही क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन है बेटा। अब इस क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन पे आके जैसे ही आपने और दिया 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 दिया, यहाँ पे आके आपने लिमिट क्रॉस नहीं, अब लिमिट क्रॉस कर दिया, आप और दे रहे हो तो अब सफिशिएंट हो गया है। अब कैसा हो गया, सफिशिएंट हो गया, अब तो जरूरत नहीं है उसको, सफिशिएंट है उसके लिए। पर एक टाइम बाद आप देखोगे इस जगह आके यहाँ से टॉक्सिसिटी होना चालू हो गई। अरे यार ज्यादा तो हर जगह बेटा खराब है, ज्यादा हर चीज खराब है। अपने संस्कृत में एक श्लोक है, अति सर्वत्र वर्जयेत, कहने का मतलब ये है कि भैया हर चीज की अति खराब होती है, यहाँ पे न्यूट्रिएंट की भी अति खराब ही है। आपने शुरुआत में कमी थी, समझ में आया मेरी बात, दे दिया आपने, कोई बात नहीं भैया, अब तो सफिशिएंट हो गया ना, तो लाला और क्यों दे रहा है यार, अब तो निमट जाएगा प्लांट, टॉक्सिसिटी हो जाएगी, ज्यादा भी तो नहीं चाहिए ना, जितना जरूरी उतना ही चाहिए ना। अरे ज्ञान भी उतना ही चाहिए होता है जितना जरूरी है, ज्यादा ज्ञान भी आदमी को बावला बना देता है लाला। तो अपन को बस ये समझना है कि भैया जितना सफिशिएंट है उतना ही चाहिए, और उसके बाद तो टॉक्सिक होता है, और उससे पहले क्या होता है, डेफिशिएंट होता है। बिल्कुल, तो ये रेंज ऑप्टिमम है जहां तक आप प्लांट को लेके जा सकते हो। अरे समझ में आया कि नहीं? चलिए आगे बात करते हैं, समझते हैं What is critical concentration? Critical concentration क्या होती है? The concentration of the essential element below which plant growth is retarded is termed as critical concentration. तो वही सारी बातें हैं, वही अपन देख रहे हैं आगे क्या होता है। Each element has one or more specific deficiency symptoms. हर एक एलिमेंट के एक मोर और स्पेसिफिक वन या वन से ज्यादा डेफिशिएंसी सिम्टम होते हैं या फंक्शनल रोल भी होते हैं। अब उस पर्टिकुलर एलिमेंट के अगर डेफिशिएंसी होती है प्लांट के अंदर तो बेटा वो पर्टिकुलर फंक्शन हो नहीं पाएगा, और जब हो नहीं पाएगा तो वही अपन को क्या बताएगा, डेफिशिएंसी बताएगा। सपोज करो कि यार ऐसा है कि ये नमक खाने से टेस्ट आता है, अब नमक की कमी ही हमें क्या बताएगी कि इस खाने में नमक नहीं है, तो बेटा नमक की कमी ही क्या बता रही खाने में नमक नहीं है। तो बेसिकली ये हो रहा है कि उस नमक का काम था स्वाद बढ़ाना, और अगर वो स्वाद नहीं बढ़ा पाया, कहने का मतलब है नमक नहीं डला उसमें, तो फिर इसका मतलब ये हो गया कि डेफिशिएंसी है वहां पे किसकी, सॉल्ट की। सेम ऐसा ही हुआ यहाँ पे प्लांट के अंदर कि भैया एक प्लांट जो है ना एक मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस शो करता है जब वो पर्टिकुलर एलिमेंट उसको नहीं मिलता या उसके अंदर वो डेफिशिएंट होता है। आपको कुछ पिक्चर्स दी जा रही है यहाँ पे मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस की प्लांट के अंदर, नेक्रोसिस है, क्लोरोटिक वेन्स है, माउस लीव्स है। अगर मैं बात करूं कुछ, कुछ मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस की, these morphological changes, ये क्या कहलाते हैं मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस, ये इंडिकेटिव होते हैं डेफिशिएंसीज के, किसके, कुछ सर्टेन एलिमेंट्स के, और क्या कहलाते हैं बेटा डेफिशिएंसी सिम्टम्स। जैसा कि आपको शो किया हुआ है बोरोन के बेटा यहाँ पे टिप ऑफ लीव्स पे दिखाई देगा डेफिशिएंसी सिम्टम, सल्फर का आपको यहाँ पे दिखाई देगा नेक्रोसिस दिखाई देगा, मैंगनीज का आपको क्लोरोसिस, क्लोरोसिस सॉरी मैग्नीशियम में क्लोरोसिस दिखाई देगा, यहाँ पे नेक्रोटिक वेन्स दिखाई देगी, जिंक के अंदर आपको बेटा बात करें नेक्रोसिस दिखाई देगा, फॉस्फोरस नाइट्रोजन के अंदर आपको बेटा येलोइंग ऑफ लीव्स दिखाई देगी। तो ये कुछ डेफिशिएंसी सिम्टम्स हैं जो पर्टिकुलर किसी एलिमेंट के लिए ही वहां पे आते हैं, उसकी कमी से आते हैं। अगर मैं बात करूं these deficiency symptoms vary from element to element and they disappear when the deficient mineral nutrient is provided to the plant. भैया याद करो क्राइटेरिया ऑफ एसेंशियलिटी, यहाँ पे ये तो पढ़ा था अपन ने कि भैया वही उसकी कमी पूरी कर सकता है, कोई और आके उसकी कमी पूरी नहीं कर सकता। वही एलिमेंट यहाँ पे कहा जा रहा है कि भैया उस एलिमेंट की डेफिशिएंसी सिर्फ उस एलिमेंट के प्रॉपर कॉन्सेंट्रेशन देने से पूरी हो जाएगी, वरना और किसी एलिमेंट की कितनी भी कॉन्सेंट्रेशन दे दो उससे नहीं होगी। नाइट्रोजन की कमी तो नाइट्रोजन की प्रॉपर कॉन्सेंट्रेशन देने से ही कमी होगी पूरी बेटा, मॉलिबेडनम की देने से नहीं होगी। ऐसा थोड़ी कि मॉलिबेडनम की आपने जो है चीजें दे दी तो नाइट्रोजन की कमी पूरी होगी, ऐसा नहीं होता। हर एलिमेंट के स्पेसिफिक मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस होते हैं और वो स्पेसिफिक मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस बेटा, बेटा ये दिखाते हैं कि भैया नाइट्रोजन की कमी है, मॉलिबेडनम की कमी है, निकल की कमी है, कोबाल्ट की कमी है, जिंक की कमी है, तो आप उसको दूर करने के लिए वही पर्टिकुलर एलिमेंट देंगे, वरना नहीं होगी। और कितना भी बढ़ाते रहो पर जिंक की कमी तो जिंक की पूरी करेगा। हाउएवर इफ डेप्रिवेशन कंटिन्यूस में अगर फिर भी आप कमी पूरी नहीं कर पाते हो तो डेप्रिवेशन होना शुरू होता है, डिग्रेडेशन होना शुरू होता है बेटा, अल्टीमेटली फ्लावर की डेथ हो सकती है, प्लांट की डेथ हो सकती है। The parts of the plant that show, कुछ पार्ट्स ऑफ द प्लांट ऐसे हैं जो शो करते हैं कि इस मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस को, डेफिशिएंसी सिम्टम्स को, और वो डिपेंड करते हैं on the mobility of the element within the plant. कुछ एलिमेंट ऐसे हैं जो बेटा मोबाइल होते हैं और इमोबाइल होते हैं। जैसे कि मैं बात करूं बेटा, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल देंगे अपन कि if elements are actively mobilised, अगर एलिमेंट्स एक्टिवली मोबिलाइज्ड हैं, यहाँ से वहां जाते रहते हैं प्लांट में, पुराने पार्ट्स अगर झड़ने वाले हैं तो पुराने प्लांट से निकल के नए पार्ट्स के अंदर आते रहते हैं, नए पार्ट्स में जरूरत खत्म होगी तो पुराने प्लांट्स के अंदर जाते रहते हैं। तो बेसिकली ऐसे एलिमेंट जो होते हैं मोबिलाइज्ड एलिमेंट कहलाते हैं। और बेटा इनकी कमी जो होती है सबसे पहले कहाँ दिखाई देती है, ओल्डर पार्ट्स में। क्यों? क्योंकि इनकी टेंडेंसी हमेशा मूव करने की रहती है। कहाँ पे, यार अरे नया पौधा आ गया, अरे नया फूल आ गया, अरे नया पत्ता आ गया, पुराने में से निकल के निकल चलो, कहाँ पे लाला, पहुंचेंगे नए पार्ट पे, तो अपने आप कमी किसके अंदर दिखाई देगी, पुराने पार्ट के अंदर। और कुछ एलिमेंट ऐसे हैं बेटा जो कि बेटा टेंडेंसी शो करते हैं, जैसे कि एग्जांपल देखेंगे यहाँ पे नाइट्रोजन, पोटेशियम, मैग्नीशियम, इनके जो फर्स्ट विजिबल जो चेंजेस होते हैं मॉर्फोलॉजिकल लीव्स में वो किसके अंदर आते हैं बेटा, सेनेसेंट लीव्स के अंदर आते हैं, मतलब पुराने लीव्स के अंदर आते हैं। तो मतलब क्यों? क्योंकि बहुत ज्यादा मोबिलाइज्ड एलिमेंट है, फटाफट दौड़ना शुरू करेंगे नए प्लांट्स की तरफ, नए पार्ट्स की तरफ। तो जैसे आप नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी देख सकते हो कि किस तरह से जो यहाँ पे डिग्रेडेशन हो चुका है लीफ का, पोटेशियम की डेफिशिएंसी देख सकते हो, मॉटल्ड लीव्स हो चुकी हैं। बेसिकली अगर बात करूँ तो पुराने पार्ट्स में जो सिम्टम्स आते हैं वो किसकी वजह से आते हैं बेटा, वो सिम्टम्स आते हैं मोबिलाइज्ड एलिमेंट्स की वजह से, जैसे कि नाइट्रोजन, पोटेशियम, सल्फर और मैग्नीशियम। मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी आप देख सकते हो यहाँ पे। तो बात करें अपन की यार, और कुछ डेफिशिएंसी सिम्टम किसके अंदर आता है, यंग टिश्यूज के अंदर। जो यंग टिश्यूज के अंदर डेफिशिएंसी सिम्टम्स आते हैं वो किसकी वजह से आते होंगे लाला, याद कर, थोड़ा सा दिमाग पे जोर डाल। अरे यार अभी मोबिलाइज बताया था, मोबिलाइज के सिम्टम्स किसके अंदर डाला, पुराने के अंदर। तो सर जी ये जो इमोबिलाइज्ड होते होंगे ना, इन्हीं के सिम्टम यंग के अंदर आते होंगे। क्योंकि बेटा जी, क्योंकि ये तो पुराने पार्ट से निकल नहीं पाते होंगे ना, तो नए पार्ट्स पे कैसे पहुंच पाएंगे। अब पुराने पार्ट्स का तो साथ ही नहीं छोड़ रहे, तो नए पार्ट्स पे पहुंचेंगे नहीं, तो अपने आप डेफिशिएंसी हो ही जाएगी ना बेटा। अरे समझ में आया क्या यार, सिंपल सी बात है कि जो मोबिलाइज्ड एलिमेंट्स हैं उनकी डेफिशिएंसी यंगर पार्ट्स में ना होकर किसमें होगी बेटा, ओल्डर पार्ट्स में। और जो इमोबिलाइज्ड एलिमेंट्स हैं जो चिपके रहते हैं पुराने लोगों से कि ना हम तो नहीं छोड़ के जाएंगे, इन्हीं के साथ चोली दामन का साथ निभाएंगे, उनके डेफिशिएंसी सिम्टम्स आपको कहाँ देखने को मिलेंगे, यंगर पार्ट्स में। एग्जांपल देखें बेटा, elements like sulphur and calcium. Sulphur और कैल्शियम जो है ना बेटा, ये बेसिकली कहा जाता है कि किसके पार्ट्स हैं, <clears throat> सॉरी ये बेसिकली पार्ट होते हैं किसके, सेल मेम्ब्रेन के। तो सेल मेम्ब्रेन के पार्ट हैं और जो बना रहे हैं वो सेल का स्ट्रक्चर बना रहे हैं पूरा। बात करें सल्फर और कैल्शियम की तो बेटा इनके आसानी से रिलीज होने के चांसेस बहुत कम है, अरे बहुत नामुमकिन है मैं तो कहता हूं। और बेसिकली क्या करें कि इस वजह से यहाँ पे सिम्टम्स आना शुरू हो जाते हैं किसके अंदर, नए पार्ट के अंदर। अगर आके बात करें अपन तो बात करें किसकी, the kind of deficiency symptoms shown in plants include, कुछ डेफिशिएंसी सिम्टम्स अपन डील कर रहे हैं जैसे क्लोरोसिस। क्लोरोसिस आप समझ सकते हो क्लोरोसिस क्या हो रहा है। <laughs> क्लोरोसिस आप देख सकते हो यहाँ पे जो है क्लोरोफ जो क्लोरोफिल है उसकी डेफिशिएंसी हो गई यहाँ पे। क्लोरोफिल कौन बनाता है बेटा, नाइट्रोजन है, आयरन है, आयरन की डेफिशिएंसी से हो सकता है, ठीक है। अपन बात करें किसकी, अपन बात करें यहाँ पे सेकंड नेक्रोसिस। नेक्रोसिस आप देख सकते हैं डेड टिश्यूज यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, ये नेक्रोसिस कहलाता है बेटा। और बात करें नेक्रोसिस के बाद अपन स्टंटेड प्लांट ग्रोथ की, प्लांट की जो हाइट है वो स्टंटेड रह जाती है। अपन बात करें किसकी, premature fall of leaves and buds की, तो प्रीमेच्योर फॉल होता है लीव्स का और बड्स का, वही बेटा यहाँ पे एक डेफिशिएंसी सिम्टम है। बात करो इनिबिशन ऑफ सेल डिवीजन की, तो सेल डिवीजन इनिबिट हो जाता है, वो भी एक तरह का क्या है, डेफिशिएंसी। तो ये फलाना फलाना डेफिशिएंसी सिम्टम जो आते हैं ना बेटा, ये सब किसकी वजह से आते हैं, किसी न किसी एलिमेंट की कमी की वजह से आते हैं। चलिए आइए देखते हैं आगे। Chlorosis the loss of chlorophyll leading to yellowing in leaves. Chlorosis मतलब क्लोरोफिल का लॉस हो जाना, तो इसकी वजह से पत्ती कैसे हो जाती है बेटा, येलो हो जाती है। और इसका कारण है किसकी डेफिशिएंसी, इसकी डेफिशिएंसी होती है ना जो है नाइट्रोजन, पोटेशियम, सल्फर, मैंगनीज, ठीक है, और जिंक और आयरन और मॉलिब्डेनम। अभी भी आपको बताया था मैंने, क्लोरोफिल का डेफिशिएंसी होने का मतलब है कि कहीं ना कहीं उसके स्ट्रक्चर को बनाने वाले एलिमेंट वहां पे नहीं है, और उसके स्ट्रक्चर को बनाने वाले एलिमेंट ये है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपन किसकी, नेक्रोसिस की। नेक्रोसिस का मतलब होता है किसी टिश्यू की डेथ हो जाना। पर्टिकुलरली बात करें अपन तो deficiency of calcium, magnesium, copper and बात करें पोटेशियम की वजह से होती है। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जो है डेथ हो जा रही है, नॉर्मल जैसा था वो ऐसा वो नहीं रहा। आगे बात करें अपन किसकी, लैक और low level of nitrogen, potassium, sulphur, molybdenum cause inhibition of cell division. इनकी वजह से इनहिबिशन ऑफ सेल डिवीजन हो जाता है, सेल डिवीजन ढंग से नहीं हो पाता। अरे आया समझ में, क्या बात चल रही है यार, क्या गेम चल रहा है। गेम इतना सा चल रहा है कि भैया नाइट्रोजन, पोटेशियम, सल्फर और मॉलिब्डेनम की कमी से जो है सेल डिवीजन इनहिबिट हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं अपन किसकी, some elements like nitrogen, sulphur, molybdenum delay flowering if their concentration in plant is low. अगर उनकी कॉन्सेंट्रेशन प्लांट के अंदर लो है तो बेटा फ्लावरिंग नहीं हो पाएगी, और लाला फ्लावरिंग नहीं हो पाएगी तो कहाँ डिफरेंस आएगा, फ्रूटिंग पे डिफरेंस आएगा, रिप्रोडक्टिव साइकिल पे डिफरेंस आएगा। अरे आया कि नहीं समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं। Deficiency of certain micronutrients like zinc, copper, boron, molybdenum, chlorine and nickel.
इनकी वजह से कुछ फिजियोलॉजिकल चेंजेस आते हैं। ये अलग से अपन देख रहे हैं, जिंक की वजह से आता है बेटा मोटल्ड लीफ। आप देख सकते हैं इस तरह की मोटल्ड लीफ आपको मस्टर्ड प्लांट के अंदर आसानी से देखने को मिल सकती है जिंक की डेफिशिएंसी से। अगर बात करूं मैं, ये कैरेक्टराइज होती है partial partial chlorosis and reduce size of leaves. आप साइज की जो है लीफ की साइज रिड्यूस हो जाती है, छोटी छोटी हो जाती है, और पार्शियल क्लोरोसिस होता है, पूरी लीफ पे क्लोरोसिस नहीं होता। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कॉपर की। कॉपर की डेफिशिएंसी से होते हैं डायबैक एंड सिट्रस, बड़ी फेमस डिजीज है बेटा, याद होनी चाहिए डायबैक एंड सिट्रस। और बेसिकली होता क्या है इसमें कि जो पेरिफेरल पार्ट होते हैं, पेरिफेरल पार्ट मतलब ये ऊपर से लेकर नीचे तक, डायबैक में ऊपर से झड़ना चालू होते हैं, सूखना चालू हो जाता है प्लांट, ऊपर से डाई होना चालू हो जाता है। डाई बैक का मतलब ऊपर से चालू होना शुरू हो जाता है, नीचे से नहीं होता, ऊपर से चालू हो जाता है मरना। बात करें अपन condition woody plants in which peripheral parts are killed, peripheral parts उसमें किल्ड हो जाते हैं। बोरोन की डेफिशिएंसी की बात करूं तो बेटा हार्ट रॉट इन बीट्स, इस दिल इसका जो है ना आप देख सकते हैं कितना सड़ गया है बेटा, ये हार्ट रॉट हो गया है। अरे कितनी दुख की बात है यार, बीट्स के अंदर जो है हार्ट रॉट हो गया, दिल जल गया, दिल जला है ये किसकी वजह से, बोरोन डेफिशिएंसी की वजह से। चलिए आइए मॉलिबेडनम की बात करते हैं। विप टेल इन कॉलीफ्लावर, भैया विप समझते हो विप, अरे चाबुक, तो चाबुक के जैसी पत्तियां पतली पतली हो जाती हैं डाइटिंग कर करके, डाइटिंग कर करके नहीं सर, मॉलिबेडनम की डेफिशिएंसी हो जाती है। अच्छा बेटा मेरे को तो पता ही नहीं था, तूने बताया था, शाबाश बेटा। निकल की बात करें माउस ईयर लीफ, अब ये तो नॉर्मल लीफ है और आप देख सकते हो ये कैसी है, माउस के कान जैसी है, माउस का जो ईयर है ना उसके जैसी लंबी लंबी चौड़ी चौड़ी हो गई है। अरे वाह यार, किसकी डेफिशिएंसी से, निकल की डेफिशिएंसी से, बड़ा दुख भरी बात है बेटा। बात करें क्लोरीन की, तो क्लोरीन के अंदर ब्रॉन्जिंग हो गई है, किसके अंदर, लेग्यूम्स के अंदर। जो पत्तियां हैं बेसिकली पत्तियां आपको दिखाई दे रही है कि बेटा उड़द के दाल की पत्ती है, ब्लैक ग्राम की पत्ती है। ठीक है, बात अपन करें कि टॉक्सिसिटी ऑफ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स एक टॉपिक अपने सामने है, टॉक्सिसिटी ऑफ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। मैंने आपको बताया था एक ग्राफ के थ्रू अभी अभी थोड़ी एक दो पॉइंट्स पहले कि भैया एक क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से कम दिया तो डेफिशिएंसी, क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से एक सर्टेन पॉइंट तक दिया तो सफिशिएंट, और उसके ज्यादा दिया तो बेटा क्या हुआ, टॉक्सिसिटी हो गई। तो माइक्रोन्यूट्रिएंट जो है ना उनका ऐसा ही हाल है। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का कंडीशन ये है कि भैया अगर उनको अपन ने एक सर्टेन पॉइंट से ज्यादा दिया, एक सर्टेन पॉइंट से कम दिया, एक पॉइंट से कम दिया, माइक्रोन्यूट्रिएंट तो वैसे बहुत कम चाहते हैं, कितनी कॉन्सेंट्रेशन है बेटा, टेन मिलीग्राम, टेन मिलीमोल पर किलोग्राम से कम चाहते हैं। अगर टेन मिलीमोल, मिलीमोल पर किलोग्राम से कम दिए और उसमें भी एक वैल्यू जैसे अपन ने दो या तीन मिलीमोल से कम दिए तो फिर उसकी डेफिशिएंसी हो जाएगी। मतलब अगर कम दी अपन ने, मॉडरेट डिक्रीज हुआ तो कॉजेज डेफिशिएंसी सिम्टम, और अगर मॉडरेट हल्का सा भी इंक्रीज हुआ, हल्का सा भी पॉइंट वैल्यू का, तो क्या हुआ, टॉक्सिसिटी हो गई। तो बड़ा लेना देना है यार किसके साथ, माइक्रो न्यूट्रिएंट के साथ। तो कहने का मतलब ये है कि न्यूट्रिएंट कॉन्सेंट्रेशन टिश्यू की अगर मैं देख सकता हूँ आप यहाँ पे कि पहले तो डेफिशिएंट था, ट्रांजिशन हुआ कहाँ पे, सफिशिएंट पे, और यहाँ पे एक्सेसिव टॉक्सिक हो गए। वही मैंने आपको पहले बताया था कि other words there is a narrow range of concentration at which the elements are at an optimum level. एक नैरो रेंज है कॉन्सेंट्रेशन की, बस एक नैरो रेंज है यहाँ पे जिसपे कॉन्सेंट्रेशन पे जो है बात करें अपन यहाँ पे इस नैरो रेंज के अंदर ये अपन बात करें यहाँ से यहाँ तक के, तो ये रेंज है, और उसके बाद यहाँ से यहाँ तक के, तो एक नैरो रेंज है जिसके अंदर आपको देखने को मिल सकता है कि ऑप्टिमम रेंज है। उसके अलावा तो एक्सेसिव टॉक्सिक, तो यहाँ से यहाँ तक एक्सेसिव टॉक्सिक है, और यहाँ से यहाँ तक बेटा क्या है उसकी डेफिशिएंसी। बाकी यही एक ऐसी रेंज है जो कि कैसी है, यही एक ऐसी रेंज है जो कि बेटा यहाँ पे नैरो रेंज है। तो बेसिकली बात करें कि यार ज्यादा दिया तो दिक्कत, कम दिया तो दिक्कत, करे तो करें क्या, कुछ नहीं बेटा, जितना चाहिए उतना ही दो बस, ठीक है। बात करें अपन एलिमेंट्स की, तो सफिशिएंट एलिमेंट्स का लेवल ये है। अगर बात करें ऐसी mineral ion, any mineral ion concentration tissues that reduces the weight of tissue by about 10% is considerable toxic. मतलब अगर ऐसा कोई mineral nutrient है जो प्लांट की ग्रोथ को, उसके वेट को 10% से ज्यादा रिड्यूस कर देता है, अप टू 10% भी रिड्यूस कर देता है, तो बेटा वो टॉक्सिक कहलाता है, उसकी कॉन्सेंट्रेशन टॉक्सिक कहलाती है। सच किसी critical concentration very widely among different micronutrients. हर माइक्रोन्यूट्रिएंट की कॉन्सेंट्रेशन, टॉक्सिक कॉन्सेंट्रेशन अलग अलग होती है। अगर जिंक 10 मिलीग्राम ज्यादा देने पे, 10 मिलीग्राम देने पे ही टॉक्सिसिटी शो कर देता है, तो जरूरी नहीं है कि मॉलीबेडनम भी 10 मिलीग्राम पे करे, वो 8 मिलीग्राम पे भी कर सकता है। तो हर जो है बात करें अपन, हर मिलीमोल पे, हर मिलीमोल जो क्वांटिटी होती है वो अलग अलग होती है हर माइक्रो न्यूट्रिएंट की। अगर अपन बात करें ऐसे मिनरल आयन कॉन्सेंट्रेशन की जो टिश्यूज के अंदर रिड्यूस करती है, उसका वेट 10% से ज़्यादा तो टॉक्सिक कहलाती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्राफ फिर से दिखाया गया है कि भैया क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन कौन सी है, यहाँ पे आप गए, ठीक है, ये यहाँ पे क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन है, उसके बाद आपने एडिक्वेट जोन दिया, उसके बाद तो टॉक्सिक जोन चालू हो गया है। तो बेसिकली बस ये कॉन्सेंट्रेशन जो है ना यहाँ पे, ये जो कॉन्सेंट्रेशन है ना यहाँ से और यहाँ तक की जो कॉन्सेंट्रेशन है, ये एडिक्वेट जोन है आपका, बस ये इसके अंदर अंदर आप जो है माइक्रो न्यूट्रिएंट दे सकते हो। उसके बाद अगर आपने दिया तो टॉक्सिक, इसके पहले अगर आपने दिया तो डेफिशिएंसी हो गई उसकी। आगे अपन बात करें टॉक्सिसिटी सिम्टम्स जो है डिफिकल्ट टू आइडेंटिफाई होते हैं। Toxicity levels of any element also vary from different plants. हर एक प्लांट में टॉक्सिसिटी लेवल अलग अलग होता है, ठीक है, किसी का ज्यादा हो सकता है, किसी का कम हो सकता है। Many times excess of an element may inhibit the uptake of another element. कभी कभी ऐसा होता है कि किसी एलिमेंट को ज्यादा दे देते हैं ना, ये टॉक्सिसिटी का एग्जाम्पल है एक तरह से, ठीक है बेटा, ये टॉक्सिसिटी का एग्जाम्पल है, एनसीईआरटी में गिवन है कि किसी एलिमेंट को ज्यादा देने पे वो टॉक्सिक हो जाता है किसी दूसरे एलिमेंट के लिए। कैसे? एग्जाम्पल है किसका, the prominent symptom of manganese toxicity is the appearance of brown spots surrounded by chlorotic veins. अगर हमने किसी प्लांट के अंदर मैंगनीज को ज्यादा दे दिया तो उसकी टॉक्सिसिटी की वजह से बेटा ब्राउन स्पॉट्स आ जाते हैं क्लोरोटिक वेन्स के साथ। इसका मतलब क्या है कि उसने क्या करा, नाइट्रोजन को कहीं ना कहीं रोक दिया है, मैग्नीशियम को कहीं ना कहीं रोक दिया है। It is important to know that manganese competes with iron and magnesium. Iron और मैग्नीशियम के साथ जो है कंपीट करने लग जाता है जब टॉक्सिक हो जाता है तब, उससे पहले नहीं, जब टॉक्सिसिटी हो गई, ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन हो गई, तो कॉम्पीट करने लग जाता है आयरन और मैग्नीशियम के साथ। किसकी वजह से? अपटेकिंग के लिए, uptaking and with magnesium for binding with enzyme. Magnesium की वजह से मैग्नीशियम को कम्पीट करने लग जाता है binding with the enzymes process में, और आयरन और मैंगनीज दोनों को कंपीट करने लग जाता है फॉर अपटेकिंग। तो manganese also inhibits calcium translocation in shoot apex. Shoot apex के अंदर कैल्शियम ट्रांसलोकेशन भी कौन रोकता है? मैंगनीज रोक देता है। इतना हार्मफुल है टॉक्सिसिटी इसकी, कितना जो है अलग अलग न्यूट्रिएंट्स को उसमें नुकसान पहुंचा रहा है। Therefore excess of manganese induces deficiency of iron, magnesium and calcium. इसी वजह से मैं कहना, यहाँ पे कहना बिल्कुल मुनासिब होगा बेटा कि भैया मैग्नीशियम की अगर डेफिशिएंसी, मैंगनीज की अगर टॉक्सिसिटी हो जाती है तो उसकी वजह से मैग्नीशियम और आयरन की डेफिशिएंसी के सिम्टम्स आने लगते हैं। क्यों? क्योंकि कंपीट कर रहा है ना यार अपटेकिंग के लिए। कितना भी दे दो आप मैग्नीशियम और आयरन, पर मैंगनीज अगर ज्यादा है ना तो कभी भी बाइंड नहीं होने देगा, अपटेकिंग नहीं होने देगा। तो वहां पे आपको मैंगनीज की क्वांटिटी को कंट्रोल करना है, ना कि मैग्नीशियम और आयरन को बढ़ाना है। तो ये आपको पहचानना आना चाहिए बेटा। Thus, what appears as symptoms of manganese toxicity may actually be a deficiency symptom of iron, magnesium and calcium. वो कहीं ना कहीं जो मैंगनीज की टॉक्सिसिटी के सिम्टम्स है वो शो कर सकते हैं कि आपके प्लांट के अंदर मैग्नीशियम और आयरन की जो है टॉक्सिसिटी, सॉरी डेफिशिएंसी हो रही है। समझ में आया यार? बहुत सिंपल सी बात है। कुछ एमसीक्यूज अपन को यहाँ पे डिस्कस करना है बेटा। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, Which elements deficiency is visible first in the senescent leaves? किस एलिमेंट की डेफिशिएंसी सबसे ज्यादा सेनेसेंट लीव्स के अंदर सबसे पहले दिखाई देती है? Nitrogen, potassium, magnesium, carbon, both one and two. अगर सेनेसेंट लीव्स की बात करें तो मोबिलाइज्ड एलिमेंट्स की बात कर रहे हैं। अरे हाँ सर आपने कहा था, बिल्कुल याद आ गया, याद आ गया, याद आ गया, फटाफट से याद आया कि सर ये बात आपने कही थी कि भैया जो मोबिलाइज्ड एलिमेंट्स है ना उनकी डेफिशिएंसी आपको बूढ़े पार्ट्स में दिखाई देगी हमेशा, क्योंकि उनकी तो आतुरता रहती है नए पार्ट्स में जाने के लिए। तो सर नाइट्रोजन, हाँ sir highly mobilised, potassium, magnesium sir ये नहीं, कार्बन नहीं सर, बोथ वन एंड टू हो सकता है सर, पर देखते हैं कंप्यूटर मास्टर फर्स्ट ऑप्शन को लॉक कर दिया जाए या फोर्थ ऑप्शन को, फोर्थ ऑप्शन को बेटा, both one and two, potassium और मैग्नीशियम भी उसमें थे, एनपीके, एमजीएस, एफई, अरे याद है यार, आगे बढ़ो। Second question, chlorosis is the loss of, अरे लीव्स का लॉस होता है क्या क्लोरोसिस ना, प्रीमेच्योर फॉलिंग ऑफ, नहीं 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 नहीं, क्लोरोफिल बिल्कुल करेक्ट आंसर। चलिए थर्ड ऑप्शन, थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, mottled leaf disease caused by deficiency of, अपन ने बात करी बेटा मोटल्ड लॉ, मोटल्ड लीफ डिजीज, तो ये किसमें जाएगी, कार्बन में, हाइड्रोजन में, ऑक्सीजन में, जिंक में, जिंक में जा सकती है, बिल्कुल सही है करेक्ट आंसर। और बात करें अपन किसकी, थैंक यू की, तो बेसिकली यहाँ पे बात हुई बेटा पूरी टॉक्सिसिटी की बात करी अपन ने, कुछ क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशंस की कि किस कॉन्सेंट्रेशन पे कितने एलिमेंट देना जरूरी है, अगर उससे ऊपर दिया तो दिक्कत, उससे नीचे, उससे ऊपर दिया एक प्रॉपर कॉन्सेंट्रेशन तक तो ऑप्टिमम, उसके बाद दिया तो टॉक्सिसिटी, उससे कम दिया तो डेफिशिएंसी। तो कहीं ना कहीं अपन को बहुत नैरो रेंज मिलती है प्लांट के न्यूट्रिशन को कंट्रोल करने के लिए। तो बेसिकली बात करें, यहाँ अपन ने बात करी टॉक्सिसिटी की, यहाँ अपन ने बात करी क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन की। बाकी बातें करेंगे अपन नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू।